Good morning students फिर कुछ नएर set of words आपके सामने pronunciation की practice के लिए और ये words क्यलाते है rhyming words हम इने क्या बोलते हैं? rhyming words, very good चलिए, आज हम देखेंगे ओक, ओक words और अंच words अंच and ओक स्टार्ट करेंगे ओक words से आप तो सीखें र, ओक, रॉक ल, ओक, ल, ओक ओक, आखने ल, ओक, र, ओक, र, ओक सामने बोली है? र, ओक, र, ओक, र, ओक र, ओक, र, ओक, ल, ओक, ल,क साथ मैं बोली है? र, ओक, एन, ल,क र, ओक, एन, ल,क अब आते हैं हम अंच वर्ड पर अंच अंच, अंच ज्यादा फोर्स नहीं देना है? ज्यादा लंबा नहीं खीशना है? अंच, अंच ल, अंच, लंच म, अंच, मंच प, अंच, पंच पढ़िए, ब, अंच, बंच ह, अंच, अंच इसको एक साथ पढ़ें क्र क्र, अंच, क्रंच once again अंच वर्ड्स ल, अंच, लंच म, अंच, मंच प, अंच, पंच ब, अंच, बंच ह, अंच, हंच अंच, क्र, अंच, क्रंच पुरा एक साथ, set of words लंच, मंच, पंच, बंच हंच, अंच, क्रंच एक छोटी सी चीज़ आपको और बताने है अभी तक हमने देखा बैटा मिलती जूलती spellings sound एक जैसे rhyming कई बार ऐसा होता है कि spellings अलग दिखती है पर जब हम बोलते हैं तो उनका sound उच्चारण एक जैसा होता है for example मैं लिख रही हूँ देखिए बोलिये पो बोलिये मो बोलिये डो spellings बिलकुल अलग है F-O-U-R M-O-R-E D-O-O-R पर जब पढ़ रहे हैं तो मैं अगर आपको spellings नहीं दिखाऊं और मैं बोलू for more door आपको क्या लगेगा? कि spellings बिलकुल एक जैसे हैं पर देखिए यहाँ spellings में कितना अंतार है? कोई spelling किसी से match कर रही है? नहीं पर यह rhyming words हैं हम इस set को कोई नाम नहीं दे सकते इसलिए नहीं? क्योंकि यह spellings अलग अलग हैं और मैं अगर इसको और words बोलूँगी तो आप U-R है कि R-E है कि O-R है यह नहीं समझ पाएंगे इनकी spellings different हैं पर यह rhyme कर रही है उच्चारण में पो-मो-डो एक और देखें पढ़िए यह bout नहीं है बेटा बहुत सारे बच्चे इस U को बोलते हैं bout आपने इसको bout बोला और यह गलत हो जाएगा यह bout नहीं है यह bought, bought, bought बोली bought, bout नहीं इसके साथ इसकी rhyming है भले ही यह odd word नहीं है यहाँ पर o-t आ रहा है इधर o-u-g-h-t है पर यह bought, bought, bought और बहुत अच्छी तरह से यह lot के साथ rhyme करेगा यह वाले case में अपने देखा आपने four more door बिल्कुल वही चीज़ है bought और lot के साथ समझ मैं आच्छी तरह से कोई problem आपको चलिए हमारा next और मैं लिख रही हूं ध्यान देंगे snow snow अब पढ़िए now हम यह now नहीं बोल रहे है snow आ रहा है इसमे नो w snow नहीं बोलेंगे snow and no spelling is different है rhyme हो रहा है अच्छी तरह से snow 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 एक बार मेरे साथ इन वर्ड्स को आप दोवर आएंगे four more dough four more dough bought lot bought lot snow no कुछ और लिखें चलिए पड़िये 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 समझ में आया है? हमको यही गलती से बचना है जनरली अगर हमने स्पेलिंग्स को देखा तो हम तो यह सब को गलत कर देंगे जबकि यहां स्पेलिंग्स अलग हैं लेकिन उनका प्रनंसियेशन देखिए उचारण देखिए, साउन देखिए, यहां स्पेलिंग मिल रही है आप P और D को हटा देंगे तो सेम स्पेलिंग है लेकिन उचारण पूर, पूर, डो कभी इसको राइमिंग वर्ड बन बन बनाएगेगा, गलत हो जाएगा बिल्कुल गलत हो जाएगा एक और वर्ड देखते हैं पढ़िए लो, नाओ, जास जाएगा, आओ, नाओ, नाओ, लो, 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 लो नाओ, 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 राइमिंग, नो आपने low देखके now लिख दिया, गलत, spelling से पर बिल्कुल नहीं जाना है, sound इसके बाद जब आपके teacher English में पढ़ेंगे, तो ध्यान से सुनिएगा किस शब्द का pronunciation कैसे होता है नहीं तो rhyming word का जो आपका exercise होगी उसको आप गलत कर देंगे spellings नहीं हमको उचारण पे जाना है, sound पे जाना है, समझ में आया, low, now, no rhyming poor, door, no rhyming, गलत, इसको मिटा देज़े, अब, four, more, door, bought, lot, snow, no आज जब आप इसकी प्रैक्टिस करेंगे न, इसके साथ साथ इसकी भी प्रैक्टिस करेंगे start, आपको एक-एक सेर अफ वर्ड्स को पढ़ना है, इनको आपको split करके, break करके पढ़ने की ज़रूद नहीं है सीथे-सीथे, four, more, door, bought, lot and snow, no ठीक है, लेकिन इनको पढ़ते समय, awk words र, awk, rock, la, awk, lock, इस तरह से पढ़ेंगे teachers, please practice करा है सारे बच्चों की और हर बच्चा एक-एक सेट अफ वर्ड्स को पढ़ेगा, इसके साथ इसको भी पढ़ेगा और अच्छी तरह से पढ़ेगा, thank you very much